जय श्री राम। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप केवल सात दिन में अपने चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। एकदम जेन्युइन तरीका मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो पे अगर आपने क्लिक किए हैं तो आपको इस वीडियो को अपने दोनों कानों में बढ़िया से Earphones लगा के वीडियो को देखना है, सुनना है और समझना है, क्योंकि ऐसी बात आपको यूट्यूब पे कोई भी करता हुआ नहीं मिलेगा। वीडियो की शुरुआत मैं कहीं से भी करूं, लेकिन वीडियो के ख़त्म होते होते आपको सारी बातें मैं अच्छे से समझा दूंगा। तो बस आपको वीडियो को अच्छे से ध्यान से सुनना है, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैं वीडियो की शुरुआत करता हूं और बोलता हूं कि दोस्त देखो, बहुत ही खूबसूरत एक लाइन है कि कभी भी अपने हौसलों से अपने हालातों को बदलना, अपने हालातों से अपने हौसलों को मत बदलने देना यार। आप एक क्लिप देखिए और क्लिप देख के आइए। देखे, सुने, समझे, इतना बड़ा स्टार कैसी बात कर रहा है। आप आज मुझको जो देख रहे हैं, मैं भी ऐसा नहीं था। यहाँ पे आने के लिए मैंने मेहनत किया और आज इस स्टेज पे हूँ। मैंने ऐसी ऐसी वीडियोस देखा हूँ जो लड़के, छोटे छोटे लड़के बोले कि मेरे चैनल दो दो बार डीमोनेटाइज हुए हैं, बावजूद इसके मैं लगा रहा और आज मैं यूट्यूब से लाखों कमा रहा हूँ। सारा चीज़ आपके सामने है, आप भी ऐसी सारी वीडियोस देखे होंगे। टेक्नो रोहेज़ है और भी कई सारे चैनल्स हैं, पता नहीं आप कभी सर्च करके देखिएगा। आज से तीन चार साल पहले जब उसने चैनल अपना शुरू किया था, उसका चैनल डीमोनेटाइज हुआ था, छः महीने तक डीमोनेटाइज्ड चैनल पे भी उसने काम किया। सोचिए कितना ज़्यादा उसका मोटिवेशन का लेवल रहा होगा। तो आपको सफलता पाने के लिए आपको अपने आप को ना घिसना पड़ता है यार। बहुत मुश्किलात आती हैं, लगता है कि नहीं हो पाएगा, छोड़ देता हूँ, लेकिन तभी भी आपको करना पड़ेगा। इतनी बड़ी सेलिब्रिटी ये बात बोल रहा है, आप सोचो आपको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी। यूट्यूब बहुत छोटी चीज़ है, लेकिन बहुत सारे क्रिएटर्स यूट्यूब को हवा बनाते हैं कि यार बहुत सारे क्रिएटर्स हो गए हैं, हर कैटेगरी में भीड़ है, आपको यूट्यूब चैनल खोल के बहुत मेहनत करना पड़ेगा। मेहनत तो करना पड़ेगा, लेकिन कहीं ना कहीं वो आपको कई बार डरा देते हैं, धमका देते हैं, लेकिन आप डरिए नहीं। मैं फिर से आपको बोलूँगा कि देखो, फुटबॉल के मैच में गोलकीपर रहता है, लेकिन बावजूद उसके फिर भी गोल होते हैं। क्रिकेट के मैदान में ग्यारह खिलाड़ी खड़े रहते हैं, लेकिन बावजूद उसके फिर भी बाउंड्रीज जाती हैं। तो आप YouTube पे आए हैं तो बहुत सारे क्रिएटर्स हैं, होने दीजिए, बावजूद इसके आपकी वीडियो वायरल होगी, आपका चैनल भी वायरल होगा, आपको भी लोग देखेंगे, पसंद करेंगे। और कैसे आप अपने चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर सकते हैं, अब मैं इस बारे में बात करता हूं। देखिए, आपको अपने चैनल पे काम करने के लिए सबसे पहले आज के समय में ना डेली काम करना पड़ेगा, हर दिन। अगर हर दिन मतलब या तो पर डे की वीडियो दीजिए, तीन दिन में तीस दिन होते, सॉरी एक महीने में तीस दिन होते हैं, तीसों दिन वीडियो दीजिए, या फिर तीस दिन की पंद्रह वीडियो दीजिए, या फिर चार वीडियो दीजिए, जैसा आपके लिए पॉसिबल है। चार मतलब वीक में एक एक देना है तो वीक में एक एक दीजिए, हर दो दिन में एक देना है तो पंद्रह दिन वीडियो दीजिए, हर दिन वीडियो देना है तो तीस दिन वीडियो दीजिए, आपके ऊपर है कोशिश। लेकिन आपको यही करना है कि रोज़ वीडियो दें, क्योंकि जितना ज़्यादा आज के समय में आप अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करोगे उतना ज़्यादा आपका चैनल आगे जाएगा, उतना ज़्यादा आपके चैनल की रैंकिंग अच्छी होगी। यूट्यूब यही आजकल मेरे को मतलब यूट्यूब आजकल यही देख रहा है। मैंने ये चीज़ एनालाइज किया हूँ कि कौन अपने चैनल पे कितना ज़्यादा काम कर रहा है। जो जितना ज़्यादा काम करेगा यूट्यूब उसकी वीडियो को उतना ज़्यादा ऊपर ले ले जाएगा, उतने ज़्यादा उसके चैनल चैनल को ऊपर खींचता है। आप अगर स्लो काम करोगे तो यूट्यूब ऊपर तो खींचेगा आपका चैनल, लेकिन काफ़ी ज़्यादा स्लो तरीके से खींचेगा, या हो सकता है नहीं भी खींच सकता है। तो स्लो इन द सेंस कैसा, कभी कई लोग दो दिन में काम किए, कभी दस दिन में किए, कभी तीस दिन में वीडियो अपलोड किए, कभी चार दिन में कर दिए, कभी बारह दिन में किए। इरेगुलरिटी मत रखिए। दो दिन का अगर वीडियो डालना है तो दो दिन का फिक्स कीजिए, तीन दिन का डालना है तीन दिन का फिक्स कीजिए, एक वीक में एक बार डालना है तो वो आप फिक्स कीजिए और तभी वीडियो डालिए। इरेगुलर मत होइएगा, नहीं तो आपका चैनल नहीं चल पाएगा। और अगली बात है कि आपको अपने अपने चैनल पे ना जिस भी कैटेगरी का आपका चैनल है उसी कैटेगरी से रिलेटेड वीडियोस डालना है। मिक्स वीडियोस मत डालिए, क्योंकि मिक्स वीडियोस डालने में mix content sorry mix audience आ जाएगी आपके चैनल पे, और एक बार अगर आपके चैनल पे मिक्स ऑडियंस आ गई ना तो फिर मुश्किल हो जाता है। क्योंकि जैसे अगर मान के चलिए मैं खाने का शौकीन हूँ, आपने अगर मुझको गाना सुनाए, गाना भी सुनाए तो मैं आपको देख लिया, है ना, आपने इस पर डांस दिखाए, मैंने चलिए डांस भी देख लिया, आपसे जुड़ गया। आप यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस कोई सी बना दिए, कोई आया वो भी देख लिया, आपने कोई Mobile नया आया लॉन्च हुआ उसको भी अपनी वीडियो बनाए, कोई दूसरा आया वो भी देख लिया वीडियो। अब आपसे इतने सारे लोग जुड़ गए, singing, dancing, YouTube related videos और Mobile वाले। अब आप अगर कोई वीडियो अपलोड करोगे तो जब ये सारी ऑडियंस जितनी भी है इसमें से कैसे आपको लोग देखें, क्योंकि एक, एक तो फ़ोन में इंटरेस्टेड है, एक सिंगिंग में, एक डांसिंग में, एक यूट्यूब रिलेटेड वीडियोस में, तो इसमें आपका चैनल हो जाता है बर्बाद। उसलिए मैं बोल रहा हूँ कि हर कैटेगरी, मतलब एक कैटेगरी में अलग-अलग तरह की वीडियोस बनाइए। और सबसे मेन बात कि आपको अपने थंबनेल पे ना थोड़ा सा क्लिक बेट यूज़ करना है। क्लिक बेट मतलब थोड़ा सा इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ें लिखिए। जैसे आपने इस वीडियो पे क्लिक किए कि सात दिन में एक हज़ार सब्सक्राइबर्स, पॉसिबल नहीं है ये बात। मैं अभी इस वीडियो में यही बता रहा हूँ कि पॉसिबल नहीं है कि आप सात दिन में एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कर लो, लेकिन लोगों को अट्रैक्ट करना है तो आपको ऐसे क्लिक बेट करना पड़ेगा। जितना ज़्यादा आप क्लिक बेट अपनी वीडियोस में करोगे, मतलब थंबनेल पे जितना ज़्यादा आप क्लिक बेट करोगे थंबनेल पे, उतना ज़्यादा आपका चैनल का चांस रहता है कि आगे जाएगा। क्योंकि पहली बार कोई भी यूज़र अगर आपके चैनल पे आ रहा है, आपकी वीडियो पे आ रहा है, तो थंबनेल देख के ही आता है। हम दिन भर यूट्यूब फीड ऐसे स्क्रॉल करते रहते हैं। मैं आपको बता समझाता हूँ एक बार और अच्छे से।
ये है हमारा यूट्यूब का ऐप। हम ऐसे यूट्यूब फीड स्क्रॉल करते रहते हैं, जो भी ये वीडियो सामने दिख रही हैं तो थंबनेल देख के ही हम इस पर क्लिक करते हैं। कोई भी यूज़र थंबनेल देख के ही क्लिक करता है। तो थंबनेल जितना ज़्यादा अट्रैक्टिव रहेगा, थंबनेल पे जितना ज़्यादा क्लिक बेट रहेगा, थंबनेल पे जितना ज़्यादा ऐसी चीज़ें लिखी रहेंगी इम्पॉसिबल टाइप की, तभी हमें देख के या कोई भी देख के क्लिक करता है। क्योंकि सीधी चीज़ अगर लिखी रहेगी तो कई बार हम क्लिक नहीं करते, लेकिन थोड़ी सी आड़ी टेढ़ी चीज़ें, थोड़ा सा इम्पॉसिबल टाइप का लगे जो यूनिक भी हो, तो ऐसा अगर आप अपने थंबनेल पे लिखोगे तो आपका वीडियोस पे क्लिक किया जाएगा और आपकी वीडियोस देखी जाएंगी, पसंद भी की जाएंगी वीडियो में। लेकिन क्लिक बेट वही करना है जो आप वीडियो में बात किए हो। मान के चलो आपने किसी भैंस के ऊपर कोई वीडियो बनाए हैं, मैं ऐसे ही एग्जांपल दे रहा हूँ कि आपकी भैंस सात लीटर दूध, सॉरी दस लीटर दूध देती है एक टाइम में। मान लीजिए आपने इस टॉपिक पे वीडियो बनाया और थंबनेल में क्या लगा दिया, शेर का दूध ऐसा होता है, शेर का दूध कैसा होता है, और शेर बना दिया, तो ये तो पूरा ही क्लिक बेट हो गया। मतलब अगर आप भैंस की बात कर रहे हो तो भैंस को भी आगे पीछे कहीं मेंशन करो, ऐसा नहीं कि शेर का दिखा दिए थंबनेल में, मतलब टोटली अलग हो गया। इससे क्या होता है, इमेज खराब होती है। ऐसा में ऑडियंस जब आती है ना तो उसका दिमाग खराब होता है, अरे यार भैंस देखने आया था तुम शेर दिखा रहे हो। तो ये चीज़ नहीं करना, ये चीज़ आपको समझना है। और कई बार कई क्रिएटर्स मुझसे पूछते हैं, नए नए क्रिएटर्स की सर चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, कैसे क्या करूं। तो मैं आपको यही बोलूँगा देखो आप अभी अभी यूट्यूब पे आए हो, समय दो, धीरे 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 सब चीज़ आप सीखने लगोगे। आपको अगर समझ में नहीं आ रहा है कैसे थंबनेल बनाना है तो आपको आइडिया लेना है बाकी के क्रिएटर्स से, उनके थंबनेल देख लीजिए और वैसे ही थंबनेल बना दीजिए, कोई कॉपीराइट का इशू होगा नहीं। जिनका थंबनेल आपको अच्छा लगता है पूरा वर्ड टू वर्ड उनका ही लिख दीजिए। धीरे धीरे ना आप काम करते रहोगे, आप समझ जाओगे कि हमको यूट्यूब पे कैसे काम करना है। और देखो एक हज़ार सब्सक्राइबर्स करने के लिए आप टैग्स पे बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए, डिस्क्रिप्शन पे बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिए। ये सब सारी फालतू बातें हैं जो लड़के आजकल आपको बता रहे हैं यूट्यूब पे कि ऐसे टैग्स लगाओ, ऐसे डिस्क्रिप्शन लगाओ, बारह चौदह घंटे बाद ये ये करो, सारी बातें दकियानुसी हैं। आपको केवल विश्वास रखना है वीडियोस बना के अपलोड करने पे, नए नए टॉपिक्स, नए नए टॉपिक्स पे वीडियोस बनाने पे, है ना। ये टैग्स, डिस्क्रिप्शन, बारह घंटे चौदह घंटे ये सब नहीं, और वीडियो में चैनल में ये सेटिंग कर लो, वो सेटिंग कर लो, तब आपका वीडियो वायरल हो जाएगा, ये सब नहीं। यूट्यूब का ये अपडेट आया है, ये देख लो, वो देख लो, इससे कुछ नहीं होता है यार। आपको केवल अपनी वीडियोस बनाना है, हर रोज़ नई नई वीडियोस बनाना है, नए नए टॉपिक्स पे काम करना है, सिंपल और फैक्ट बात यही है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको सफल यूट्यूबर बनना है, वाकई में यूट्यूब कैसे काम करता है, कैसे हमारा चैनल बूस्ट होता है, कैसे चैनल को ग्रो करें, कैसे हम काम करें ताकि जल्दी से जल्दी यूट्यूब पे ग्रो कर जाएं, तो सारी बातें मैंने अपनी वीडियोस में की हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट है, उन सभी प्लेलिस्ट को आपने फाइव स्टार रेटिंग्स दी हैं। तो अगर आपको एक सफल यूट्यूबर बनना है, अब तक आपने बाकी क्रिएटर्स को सुनते आए हैं, एक बार इस छोटे भाई को सुनने का मौका दीजिए, मैं आपकी पूरी यूट्यूब की लाइफ बदल के रख दूंगा। डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक पर क्लिक करके आप सारी वीडियोस अगर एक बार देख लिए ना तो आपको कोई वीडियोस देखने की दोबारा ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। Thank you video देखने के लिए। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में।
Shree Sita Ram. और मैं ईश्वर से दुआ करता हूं कि आपका चैनल भी जल्दी से जल्दी ग्रो कर जाए ताकि आप भी यूट्यूब से पैसे कमा पाएं। देखो टाइम लगेगा लेकिन ग्रो करोगे आप, ज़रूर ग्रो करोगे, विश्वास रखो, अच्छा होगा सब चीज़। ईश्वर ने जब आपको इस धरती पे भेजे हैं ना तो कुछ अच्छा ही करेंगे आप।